Hey guys, first of all welcome back to my channel MSA Talks. तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल MSA Talks पर। तो एक महत्वपूर्ण अपडेट को लेकर फिर से आप लोगों के लिए और इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने जा रहे हैं झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी JSSC के अंतर्गत कितने पदों पर नियुक्ति होंगी और कौन-कौन से पदों पर कितनी बहाली होनी है उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही ये भी बात करेंगे कि पंचायत सचिव से लेकर हर तरह के जितने भी पेंडिंग रिजल्ट पड़ा हुआ है उसके बारे में हम इस वीडियो इसी वीडियो में बात करेंगे। ठीक है, तो एक लेटेस्ट अपडेट जो आज के अखबार में भी आया है, तो चलिए आपको अपडेट करा देते हैं। उससे पहले आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि झारखंड से जुड़े हर तरह की अपडेट पल पल पाने के लिए प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम लिंक मिल जाएंगे। कम से कम टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको हर तरह के अपडेट, पल पल के अपडेट झारखंड से रिलेटेड, चाहे JPSC, JSSC, panchayat सचिव, टीजीटी, पीआरटी, किसी भी तरह के अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। ठीक है, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर किसी का टेलीग्राम ज्वाइन नहीं हो पा रहा है तो आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कीजिए झारखंड अपडेट्स 98, उसके बाद आपने आप ज्वाइन आ जाएगा ऑप्शन, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज़ वीडियो को देखने के बाद सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए इस तरह का अपडेट हम डेली और लगातार पल पल अपडेट देते रहते हैं। तो सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत और तहे दिल से शुक्रिया, क्योंकि आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है और बहुत सपोर्ट किया है। और एक और बात करना चाहूँगा कि जितने भी आ, कुछ कुछ गलत कमेंट्स कर देते हैं उनके लिए मैं बोलना चाहूँगा कि प्लीज़ अगर आपको इस तरह का वीडियो पसंद नहीं है तो आप चैनल को अनसब्सक्राइब भी कर सकते हैं, चैनल को अनफॉलो भी कर सकते हैं और इस तरह के वीडियो को आप स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन उनको बहुत बहुत शुक्रिया जो इस वीडियो को देखते हैं और लाइक करते हैं। तो चलिए आप वीडियो को बारे में बात करते हैं। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, विभागों में रिक्त पद, शिक्षा और गृह विभाग में सबसे अधिक नियुक्ति। तो JSSC के अंतर्गत होने वाली जितनी भी नियुक्ति है, जितने भी पद है, उसके बारे में आपको जानकारी देंगे। और इसके साथ से ही आपको ये भी बताएंगे कि जब से झारखंड कैबिनेट से नियुक्ति नियमावली में संशोधन को स्वीकृति मिली है, तब से नियुक्ति शुरू होने की एक उम्मीद जगी है। और इससे पहले ये भी आ, हम लोगों को मानना होगा कि जितने भी पेंडिंग मेरिट लिस्ट और रिजल्ट है उनका भी बहाली होना चाहिए, क्योंकि जब तक पेंडिंग रिजल्ट और उनकी बहाली नहीं होती है तो आगे की नियुक्ति भी में भी परेशानी हो सकती है। इसीलिए जितने भी पेंडिंग है और जितने भी नई नियुक्ति होनी है, दोनों को साथ साथ सरकार लेकर चलना होगा ताकि झारखंड के युवाओं को रोजगार से जल्द से जल्द जोड़ा जाए। और इससे पहले आप लोग ये भी बता दें, आप सभी को पता है कि पिछले दिनों झारखंड कैबिनेट में जो JSSC के अंतर्गत होने वाले जितने भी नियुक्ति पर बहाली होनी है उसके लिए जो एग्जाम का पैटर्न है उसको चेंज कर दिया गया है। अब पहले जो था उसमें आपको पीटी और मेंस के देना पड़ता था, लेकिन अब सिर्फ एक ही एग्जाम होगा और उसी के आधार पर मतलब युवाओं को रोजगार से जोड़ा जाएगा। ठीक है, इस तरह का स्वीकृति मिल गया है। तो एक उम्मीद जगी है कि झारखंड के जितने भी सरकारी विभाग में रिक्त पद है उनकी नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू हो सकती है और इसके लिए कैबिनेट से भी संशोधन को स्वीकृति मिल चुकी है।
तो अब जो रास्ता साफ हुआ है तो उम्मीद जगी है कि झारखंड में अब आने वाले समय में नियुक्ति होने की कगार पे है और जितने भी पेंडिंग है उसको भी साथ लेकर चलना होगा। और इसमें बारे में बता दें कि जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि शिक्षक नियुक्ति नियमावली की जो प्रक्रिया है वो भी अंतिम चरण में। आपको बता दें कि जो शिक्षक नियुक्ति नियमावली है, जैसे कि JSSC की तरफ से यह सूत्र से खबर आ रहा है कि शिक्षक नियुक्ति जो नियमावली उसकी प्रक्रिया भी अंतिम चरण में है, उसका भी विज्ञापन जल्द से जल्द निकाला जा सकता है। लेकिन इसमें हम बात करेंगे कि झारखंड यानी JSSC झारखंड कर्मचारी चयन आयोग में कितने पदों पर बहाली होनी है और कितने पद रिक्त हैं। तो सबसे ज़्यादा शिक्षा और गृह विभाग में है। तो जैसे कि यहाँ पे देखिए, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग में तेईस हज़ार छः सौ ग्यारह, गृह विभाग में बीस हज़ार दो सौ चौबीस, कृषि में दो हज़ार छः सौ अट्ठासी, पशुपालन में नौ सौ संतानवे, स्वास्थ्य में नौ हज़ार तीन सौ अस्सी, भवन निर्माण में सात सौ पंद्रह, वन एवं पर्यावरण में तीन हज़ार छियासी, उद्योग में एक हज़ार साठ, श्रम में ग्यारह सौ पचासी, भू राजस्व में बारह सौ इकहत्तर, जल संसाधन में बत्तीस सौ सत्ताईस, कल्याण में कल्याण विभाग में बारह सौ सड़सठ, ग्रामीण विकास विभाग में चौंतीस सौ नवासी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में सात सौ तैंतीस और लघु सिंचाई में छः सौ सत्तावन। इसके अलावा भी अन्य विभागों में पद रिक्त है जिनकी नियुक्ति JSSC के जरिए होगा। और इसके लिए जो आपको पीटी और मेंस की जो अलग अलग परीक्षा थी उसके लिए कैबिनेट से संशोधन पास हो चुका है। तो अगले महीने हम लोग वेट कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए तब तक के लिए आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इसी तरह का पल पल के अपडेट आपको देते रहेंगे और अगले महीने जैसे भी नियुक्ति से संबंधित कुछ भी अपडेट आता रहेगा तो इस चैनल पर आपको मिलता रहेगा। तो चैनल सब्सक्राइब कर रख दीजिएगा ताकि आप लोगों को, और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइएगा दबाइएगा ताकि आप लोगों को पल पल के अपडेट मेरे इस चैनल के अंतर्गत मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया। जिस तरह से नियुक्ति दिवस घोषित किया गया है, उम्मीद करेंगे झारखंड के युवा कि जितने भी पेंडिंग है और जो नई नियुक्ति है दोनों को साथ साथ लेकर चले और झारखंड के युवाओं को रोजगार से जोड़ा जाए। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।